हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, welcome to Aara easy art. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आटे की बोरी को बहुत ही शानदार ढंग से रिसाइकल करने जा रही हूँ। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए, ये है आटे की बोरी, तो इसको मैं ये ऑर्गेनाइज़र बनाने जा रही हूँ। इसके लिए देखिए, ये पहले हम कट करके इस धागे को निकाल लेंगे और इस तरह से ये देखिए मैंने एक साइड खोल दिया है और इसी तरह से दूसरे साइड को भी एक कोना हम कट करते हैं, उसके बाद अगर हम धागे को खींचते हैं तो ये आसानी से निकल जाता है। तो इसको मैंने निकाल दिए हैं, ये हैंडल भी निकाल दिए हैं। इस तरह से हमारे दोनों साइड खुल गए हैं, दोनों साइड खुल खोल दिए हैं हमने। अब इसके बाद हम इसके साइड से लंबाई में इसकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए, हमने एक साइड कटिंग कर ली है और इसके बाद अब हम ये दूसरी साइड भी कटिंग कर लेंगे। ये हमारा इस तरह से कट गया है। इसके दो ऑर्गेनाइज़र मैं बनाऊंगी, एक बोरी से दो ऑर्गेनाइज़र बनेंगे। इसको पहले हमने सेवन इंच लंबाई में इस तरह से फोल्ड करना है। इसके बाद हमने इसको एक फोल्ड और कर लेना है। इस तरह से हमने फोल्ड कर लिया है। अब ये जो बंद साइड है इसमें हमने दो दो इंच पे निशान लगा लेने हैं। दो दो इंच पे एक स्क्वायर का निशान बनाकर हमने इसको कट कर लेना है। तो ये देखिए, ये हमारा कट हो गया है। कट होने के बाद हम छोटे-छोटे कट्स इसके चारों कोनों पर इस तरह से लगा देंगे और इसके बाद इसको हम इधर फोल्ड कर लेंगे। ऐसे कोने हम इसके सारे फोल्ड करके इन पर सिलाई लगा देंगे। चारों कोनों को इस तरह फोल्ड करके हम इस पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, हमारी सिलाई लग गई है। सिलाई लगने के बाद हम क्या करेंगे, एक पन्नी लेंगे, एक मजबूत सी पन्नी लेंगे। इसमें हम साढ़े पाँच इंच इधर, साढ़े पाँच इंच लंबाई, साढ़े पाँच इंच चौड़ाई का हम एक स्क्वायर कट कर लेंगे। क्योंकि हमारा वो चार इंच है तो इस चार इंच पर हमने ये साढ़े पाँच इंच ये थोड़े हमारे साइड से निकलेंगे, तो ये हमने लगा देना है। उसके बाद एक इंच लंबाई, एक इंच लंबाई का हमने ये कट करना है। एक लंबी सी हमने एक ये पट्टी कट कर लेनी है जिसकी चौड़ाई एक इंच होगी और इसको किनारे हमने इस तरह से सिलाई लगा देनी है। और इसके बाद देखिए, ये हमारी पन्नी इस पर अटैच हो गई है। इसके बाद हम दो इंच लंबाई और पंद्रह इंच चौड़ाई, हमारी जो इसके बैक की चौड़ाई पंद्रह इंच रहेगी, तो इसके हम चेन और दो पट्टियाँ कट कर लेंगे और इनको आपस में जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद ये जो हैंडल है इसको हम इस तरह से अंदर लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से चेन को रखकर, ये कपड़ा रख के हम इसको चेन इसमें अटैच करेंगे। ये एक साइड और इस तरह से ये दूसरी साइड हम इसमें अटैच कर लेंगे।
इसके बाद ये हमारी चेन लग गई है। अब दोनों साइड हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद ये देखिए सिलाई लग गई है। अब हम इसे सीधा मोड़ लेंगे। ये देखिए मैंने इस तरह से पहले दो बैग्स बनाए तो ये मुझे बहुत अच्छे लगे और मैंने ये सिक्स बैग बना दिए। तीन आटे की बोरी से मैंने ये छः बैग बनाए हैं और इसमें हम अपने बहुत सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं जो विजिबल होंगे। देखिए ये पन्नी हमने लगाई है तो जैसे ये विंटर अब ख़त्म हो गया तो ये हमें स्वेटर वगैरह ऑर्गेनाइज़ करके रखने हैं तो इसमें हम इस तरह से ये स्वेटर ऑर्गेनाइज़ करके हम अपने बेड में या हम अलमीरा में कहीं भी इसको रख सकते हैं और ये हमें यहाँ से दिखाई देगा। हमें ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि कहाँ किसमें क्या रखा है और ये हमारे जो न तह ख़राब होगी, है ना, इस तरह से हम इनको ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। और ये एक मैंने बनाया है, इसके मैंने दोनों साइड से ये लगाए हैं, मैंने ये प्लास्टिक प्लास्टिक लगाई है। इसमें सूट ऑर्गेनाइज़ करेंगे। देखिए दो सूट इसमें आराम से आ जाते हैं तो दोनों साइड से हमें पता रहेगा कि हमने इसमें कौन से सूट रखे हैं। तो इस तरह से हमने ये एक ऑर्गेनाइज़र बनाया है, रिसाइकल किया है बोरी को। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.